हेलो फ्रेंड्स, इस नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं programming using c. ये आपका एक सब्जेक्ट है, जितने भी यूपी polytechnic के 5th semester के स्टूडेंट हैं, ठीक है, पाँचवें सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका एक सब्जेक्ट है programming using c. ये सब्जेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जिस भी ब्रांच में programming using c सब्जेक्ट है उनके लिए कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ना होगा, कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने होंगे, ठीक है, कितने चैप्टर्स पढ़ने होंगे, कौन-कौन से चैप्टर जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो कि वो एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, और जो प्रोग्रामिंग है, जो c प्रोग्रामिंग है, उसका यूज आगे चल के कितना ज़्यादा होगा, खास करके जो इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स हैं उनके ब्रांच से रिलेटेड जो प्रोग्रामिंग सी होगा वो बहुत ही मायने रखेगा, ठीक है। तो वीडियो में वीडियो को पूरा देखते रहिए, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि जो programming using c आपका लैंग्वेज है उसमें कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, समझते हैं सबसे पहला चैप्टर आपको कौन सा पढ़ना होगा। तो जो फर्स्ट चैप्टर है आपका वो एल्गोरिदम एंड प्रोग्रामिंग डेवलपमेंट, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर है आपका यही। इसमें जो पॉइंट्स है, कौन-कौन से पॉइंट्स पढ़ने हैं आपको, तो फर्स्ट पॉइंट इसमें पढ़ना है steps in development of a program, ठीक है। प्रोग्राम को, प्रोग्राम का जो डेवलपमेंट है, जो विकास है, उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप करते हैं, इसके बारे में बताना है। फिर नेक्स्ट जो टॉपिक है, अगला जो टॉपिक है वो फ्लो चार्ट है, ठीक है। कोई भी प्रोग्राम हम लोग को होता है तो इसका एक फ्लो चार्ट बनाना पड़ता है, उसके लिए फ्लो चार्ट के बेसिक कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर किया जाएगा, ठीक है। एल्गोरिदम डेवलपमेंट के बारे में आपको पढ़ना है। फिर नेक्स्ट आपका है प्रोग्राम डीबगिंग। प्रोग्राम डीबगिंग क्या होता है इसके बारे में पढ़ना है। और basics, basics of C programming, C programming के बेसिक के बारे में पढ़ना है कि कब इसको डेवलप किया गया था, किसके किसके द्वारा डेवलप किया गया था, किस लिए इसका यूज़ करते हैं, ठीक है, क्या क्या इसका बेनिफिट, बेनिफिट है, ये सारी चीज़ें आपके बेसिक ऑफ c प्रोग्रामिंग में आ जाएगा, ठीक है ना। तो फर्स्ट चैप्टर यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। इसके बाद आएगा आपका सेकंड चैप्टर। तो सेकंड चैप्टर में आपको क्या पढ़ना होगा, प्रोग्राम स्ट्रक्चर, ठीक है। सेकंड चैप्टर में आपको पढ़ना होगा प्रोग्राम स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे देखेंगे जो फर्स्ट टॉपिक होगा सेकंड चैप्टर का वो आईओ स्टेटमेंट होगा, फिर असाइन स्टेटमेंट होगा, फिर आपका कॉन्स्टेंट्स होंगे, वेरिएबल्स होंगे, डेटा टाइप होंगे, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। कांस्टेंट क्या होता है, वेरिएबल्स क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं। उसके बाद आता है आपका ऑपरेटर्स एंड एक्सप्रेशन, ठीक है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके ऑपरेटर्स होते हैं, इसके बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर आपका आता है next topic standard and formatted IOS, इसके बारे में पढ़ना है। फिर आपको पढ़ना है डेटा टाइप कास्टिंग, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर में इतने टॉपिक को आपको कवर करना होगा। तो ये सारे जो सेकंड चैप्टर में जो टॉपिक्स हैं वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में इसे पूछे जाते हैं, ठीक है ना। इसके बाद जो आपको पढ़ना होगा नेक्स्ट जो चैप्टर होगा आपका वो कंट्रोल स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका चैप्टर होगा, तीसरा जो चैप्टर होगा वो होगा आपका कंट्रोल स्ट्रक्चर। कंट्रोल स्ट्रक्चर में आपको कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना होगा, तो यहाँ पे देखेंगे कंट्रोल स्ट्रक्चर में आपको इंट्रोडक्शन आएगा, फिर आपका आएगा decision making with I F statement, I F statement के बारे में आपको पढ़ना होगा, फिर I F else and nested I if, ठीक है, if else and nested if, ये स्टेटमेंट आपको पढ़ना होगा। वाइल लूप क्या होता है, do while loop क्या होता है, फॉर लूप क्या होता है, इसके बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर आपको ब्रेक स्टेटमेंट क्या होता है, कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या होता है, गो टू स्टेटमेंट क्या होता है, स्विच स्टेटमेंट क्या होता है, इन सब के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। इसके साथ साथ इसकी प्रोग्रामिंग भी की जाती है, ठीक है। उसके लिए आपको एक परफेक्ट एग्जाम्पल भी उसमें सेट करके दिया गया होगा, ठीक है। जब आप पढ़ेंगे programming using c या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो सी है, तो उसमें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ब्रेक स्टेटमेंट क्या होता है, कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या होता है, ठीक है। अभी तो सिर्फ जानना है कि कौन कौन से टॉपिक को आपको पढ़ना है। इसके बाद जो आता है आपका अगला जो चैप्टर है वो है पॉइंटर्स। पॉइंटर्स के बारे में आपको पढ़ना होगा, तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू पॉइंटर्स, फिर आपको पढ़ना होगा एड्रेस ऑपरेटर एंड पॉइंटर्स, फिर आपको पढ़ना होगा डिक्लेयरिंग एंड इनिशियलाइजिंग पॉइंटर्स, फिर आपको पढ़ना होगा सिंगल पॉइंटर। ये सारे टॉपिक हैं आपके चैप्टर नंबर फोर में पॉइंटर्स में। इतने टॉपिक को आपको कवर करना होगा चैप्टर फोर में, ठीक है। इसके बाद आपका आता है अगला चैप्टर। अगला जो चैप्टर है वो है आपका पांचवा चैप्टर फंक्शन। तो फंक्शन में आपको देखने को मिलेगा, फर्स्ट आपको टॉपिक पढ़ना होगा इंट्रोडक्शन टू फंक्शंस। इसके बाद आपको पढ़ना होगा ग्लोबल और लोकल वेरिएबल्स, ये भी आपके इंपॉर्टेंट्स हैं, ठीक है। इसके बाद आपको पढ़ना होगा फंक्शन डिक्लेरेशन। इसके बाद आपको पढ़ना होगा स्टैंडर्ड फंक्शन, ठीक है। स्टैंडर्ड फंक्शन क्या होता है इसके बारे में आपको जानना होगा। नेक्स्ट आपका आएगा पैरामीटर्स एंड पैरामीटर पासिंग, ठीक है। पैरामीटर पैरामीटर्स क्या होते हैं और पैरामीटर पासिंग्स क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कॉल बाय वैल्यू और रेफरेंस, कॉल बाय वैल्यू या फिर कॉल बाय रेफरेंस, इसको आपको पढ़ना होगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जितने भी पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, जि, जिस भी ब्रांच के हैं, जिनका भी programming using c होगा, उनमें कॉल बाय रेफरेंस और कॉल बाय वैल्यू में डिफरेंस करने के लिए ज़रूर देता है, या फिर दोनों में से एक ज़रूर देता है, ठीक है। और फिर आपका इसमें पढ़ना होगा रिकर्सन, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो इतने सारे टॉपिक को आपको पढ़ना होगा चैप्टर नंबर फाइव में फंक्शंस में, ठीक है। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा अगला जो चैप्टर है वो है छठा चैप्टर एरे का। एरे क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना होगा। तो फर्स्ट टॉपिक आपको पढ़ना होगा इंट्रोडक्शन टू एरे, ठीक है। ये एरे का क्या होता है इसका बेसिक कॉन्सेप्ट पहले क्लियर करना होगा। उसके बाद आपको पढ़ना होगा array declaration, length of array, फिर आपको पढ़ना होगा सिंगल एंड मल्टी डायरेक्शनल, ठीक है, मल्टी डायरेक्शनल एरे क्या होता है। फिर आपको पढ़ना होगा एरेज ऑफ कैरेक्टर्स, फिर आपको पढ़ना होगा passing an array to function, फिर आपको पढ़ना होगा पॉइंटर्स टू एन एरे। तो ये सारे आपको ये पॉइंट्स हैं, ये सारे आपके टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, उसमें सिक्स चैप्टर आपको पढ़ना होगा, ठीक है, छः चैप्टर आपको पढ़ने होंगे। आप लोग कोशिश कीजिएगा थोड़ा सा कि आप इंग्लिश में ही पढ़ ली, इसको पढ़िएगा और साथ ही में साथ एग्जाम में भी इंग्लिश में कोशिश करिएगा लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसको आप इंग्लिश में लिखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको अच्छा नंबर दे के जाएगा। प्रोग्रामिंग जो आपका सी लैंग्वेज है, मैंने पिछली बार देखा है, जो भी स्टूडेंट्स दिए हैं एग्ज़ाम उनका देखा है मैंने, तो बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स उन लोगों को मिला है, ठीक है। तो मेरा यही आपको कहना है कि अभी तो सेमेस्टर स्टार्टिंग है, अभी तो स्टार्ट हो रहा है, इसको आप लोग इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़िएगा। बाद में अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो आपको गोल्ड या फिर विद्यालय के थोड़ा बहुत हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, लेकिन अभी आप लोग इंग्लिश में ही इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को पढ़िएगा, ठीक है ना। तो यही था आज का टॉपिक बाय टॉपिक कैसे आपको पढ़ना है, ठीक है, इसके बारे में वीडियो बनता रहेगा आगे आने वाले वीडियो में। और जितने भी, चाहे वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हो, चाहे वो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हो, चाहे वो थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, सारे लोगों का topic by topic, subject by subject video बनेगा, ठीक है। जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के हैं, खासकर जो थर्ड सेमेस्टर के हैं और जो फिफ्थ सेमेस्टर के हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के, उनके लिए वीडियो खासकर बनेगा। बाकी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, जो नया नया जिनका एडमिशन हुआ है, उनके लिए भी वीडियो बहुत ही ज़रूरी होने वाला है, क्योंकि उनके भी सारे जो सब्जेक्ट को कवर किया जाएगा, क्योंकि लगभग लगभग सारे सब्जेक्ट कॉमन होते हैं, सारे ब्रांच में कॉमन होते हैं फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, ठीक है। तो वीडियो बनने वाला है, सभी लोगों को वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा, उनसे भी बताइए कि वीडियो यहाँ पे आपको प्रोवाइड होने वाला है, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में सारी चीज़ें आने वाला है, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।